सोनू का सपना अब होगा पूरा। जी हाँ, बिहार के नालंदा का रहने वाला सोनू इन दिनों सोशल मीडिया में काफी चर्चा में है। आपको बता दें कि सोनू मुख्यमंत्री के आंखों में आंखें डालकर पूरी सच कहने वाला सोनू इन दिनों काफी चर्चा में है। लेकिन इसका सपना था कि हम आईएएस बने, यानी आईएएस बने। हम कहते हैं आईएएस और वो कहता है आईएएस, यानी पूरा सेंटेंस को पूरा करके सोनू कहने वाला काफी चर्चा में है। लेकिन अब जो है उसका सपना पूरा करेंगे सोनू सूद, यानी कोरोना काल में भगवान कहे जाने वाले सोनू सूद, एक वक्त में लोग उन्हें पूरी तरीके से कोरोना काल में जब पूरे दरवाजे बंद थे तब सोनू सूद ने लोगों की मदद की थी। और फिर सोनू सूद ने एक बार अपने Twitter हैंडल पे ट्वीट कर इसकी पुष्टि भी कर दी है कि सोनू की मदद सोनू ने सुन ली है, यानी अब जो है अच्छे स्कूल में सोनू पढ़ेगा, Patna के इंग्लिश मीडियम यानी इंग्लिश स्कूल में अब सोनू पढ़ेगा, वहीं रहकर पूरी पढ़ाई अपनी करेगा और वहीं पर रहकर खाना पीना रहना तमाम व्यवस्था जो है सोनू सूद ने इस कर दी है सोनू की। यानी सोनू का सपना अब आईए आईएएस बनने का पूरा हो जाएगा। यानी जो आंखों में आंखें डालकर मुख्यमंत्री से कहने वाला सोनू जो है वो अपने सपनों का सहका-, साकार कर पाएगा। यानी कह सकते हैं कि इसकी जानकारी सोनू सूद ने अपने Twitter हैंडल पे ट्वीट कर लिखा है कि सोनू की सोनू ने सुन ली है। उन्होंने अपने Twitter हैंडल में लिखा है कि सोनू ने सोनू की सुन ली भाई, School का बस्ता बांधिए, आपकी पूरी शिक्षा और हॉस्टल की व्यवस्था हो गई है। यानी उन्होंने इसकी बात, इसकी जानकारी अपने Twitter हैंडल पे ट्वीट कर दी है और स्कूल का नाम भी उन्होंने लिखा है कि ideal international public school Bihta Patna में उसका एडमिशन हो गया है और उसका हॉस्टल की व्यवस्था सोनू सूद ने कर दी है। और उन्होंने लिखा है कि सोनू ने सोनू की सुन ली भाई, यानी तमाम जो बिहार के नेता हैं वो सोनू के घर गए, अच्छी अच्छी तस्वीर खिंचवाई और आश्वासन दिया, लेकिन उसका सपना अभी तक किसी नेता, नेता ने पूरा नहीं किया, सिर्फ आश्वासन दिया, लेकिन सोनू ने बिना कहे कर कर दिखा दिया। यानी सोनू ने एक बार, सोनू सूद ने एक बार फिर से जो बोले बिना कर कर दिखा दिया, यानी उसकी स्कूल में एडमिशन भी हो गई, उसके हॉस्टल में रहने की व्यवस्था भी कर दी गई, यानी पूरे खर्च जो है अब सोनू सूद उठाएंगे उस बच्चे का और पूरी तरीके से स्कूल भी, स्कूल का नाम भी उन्होंने दे दिया है। यानी सोनू सूद जो हैं वो रियल लाइफ में भी तो हीरो बन चुके हैं एक बार फिर से, क्योंकि वो जो फिल्मी, फिल्म, फिल्मी दुनिया है उसमें हीरो तो है ही, लेकिन रियल लाइफ में भी सोनू सूद ने एक बार फिर से कर दिखाया है और बिना कहे उन्होंने उस बच्चे का एडमिशन करा दिया है, पूरी व्यवस्था करा दी है। तमाम बिहार के नेता वहां गए, पूरी तरीके से तस्वीरें खिंचवाई। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम जो है सुशील मोदी गए, जाप सुप्रीमो पप्पू यादव, यहां तक कि लालू के बड़े लाल तेज प्रताप यादव ने भी वीडियो कॉल के जरिए बात की और उससे आश्वासन भी दिया था। लेकिन आश्वासन कितना पूरा हुआ वो आपके सामने है। लेकिन सोनू सूद ने उसकी एडमिशन पूरे तरीके से इंग्लिश मीडियम में करा दी है और इसकी जानकारी उन्होंने अपने Twitter हैंडल पे आकर ट्वीट कर दी है। आगे की अपडेट्स के लिए आप बने रहें The HD NEWS के साथ और देखते रहें The HD News।